आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV.
फिर एक तरफ कह रही है हम समर्थन में, एक तरफ कह रही है विरोध में। कंफ्यूज कांग्रेस है। ये मेरा कल्चर नहीं है, ये और जगह रखो। देवभूमि ने अपने हिस्से की बात ईमानदारी से कह दी, बाकी जिसे जो करना हो वो करे। अब समलैंगिकता का अधिकार नहीं होगा। मुझे लगता है कि मुसलमान भी इसका विरोध करते थे।
यूसीसी के मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष शादाब शम्स मौजूद है। शादाब जी, बिल पढ़ा आपने, मोटे तौर पर बातें हो रही हैं कि सभी धर्मों के लिए उम्र तय कर दी गई है, तो मुस्लिम समुदाय को दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
मुझे लगता है मुस्लिम समुदाय पहले से ही 18 साल को फॉलो कर रहा है, लेकिन कुछ तबका है मुस्लिम समाज का जो इसे नज़रअंदाज कर रहा था, तो उसे नज़रअंदाज नहीं करने दिया जाएगा। बहाना नहीं चलेगा कि शरीयत की आड़ लेके आप 14 साल की 15 साल की बच्ची की शादी कर दें, वो नहीं चलेगा। इसलिए ये कानून मुझे लगता है कि बेटियों के पक्ष में, आज बेटियों का दिन है, ये कानून बेटियों के लिए आया है। देश की 50% आबादी को, 50% आबादी को मालिकाना हक दिया जा रहा है। प्रॉपर्टी में ऑन राइटिंग हक होगा, अब लिखित में हक होगा। अब मैं, मेरी अगर बहन है तो मुझे उसको हक देना ही पड़ेगा। अब शादी करके जान छूटने वाली नहीं है कि शादी कर दी, हो गया, हमने दहेज दे दिया और हमने काम कर दिया। नहीं, अब ऑटोमेटिकली कागजों में नाम चढ़ जाएगा, 50% की अधिकारी रहेगी अब बेटी। अब बहाने से काम नहीं चलेगा मुझे लगता है। और वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारी बेटियों को बराबर के राइट्स मिलेंगे। ये तो अच्छी बात है। आज बेटियों का दिन है, आज तो जश्न मनाने का दिन है।
कांग्रेस कह रही है कि एक तो आप आपाधापी में बिल लेकर आए, पढ़ने को नहीं मिला और उसके बाद सदन में लेकर आए और वही प्रावधान रख दिए जो संविधान में पहले से कहे गए हैं, उन्हीं को दोबारा कॉपी पेस्ट करके ले आए।
तो फिर आपको तो समर्थन कर देना चाहिए, फिर आप विरोध क्यों कर रहे हैं? अगर ऐसा है तो कांग्रेस ड्रामा क्यों दिखा रही है? फिर एक तरफ कह रही है हम समर्थन में, एक तरफ कह रही है विरोध में। कंफ्यूज कांग्रेस है, समझ में ही नहीं आ रहा क्या कहना चाहती है। इनसे कहिए थोड़ा सा जो सीनियर लोग हैं उनसे राय मशवरा कर लें, अगर खुद कंफ्यूज हो रहे हैं मुझे लग रहा है, लेकिन किससे करेंगे? ऊपर वाले इनसे ज़्यादा कंफ्यूज हैं, ये किससे बेचारे मशवरा करेंगे? ये कंफ्यूज हैं और इसीलिए कांग्रेस बिल्कुल गर्त में जा रही है, क्योंकि उसमें निर्णय लेने की क्षमताएं खत्म हो गई। विरोध करना है तो विरोध करो, पक्ष में आना है तो पक्ष में आओ, कंफ्यूजन में मत रहो। ये बीच का रास्ता तलाशना बंद कर दे। अब तो बीच का रास्ता तलाशना इस राइट में भी बंद हो गया है। अब समलैंगिकता का अधिकार नहीं होगा। मुझे लगता है कि मुसलमान भी इसका विरोध करते थे और बाकी लोग भी विरोध करते थे कि समलैंगिकता का अधिकार नहीं होना चाहिए कि बेटा बेटी को, बेटा बेटे से शादी करे, गे बने और हम लेस्बियंस बने। तो वो वाली लाइन मुझे लग रहा है कि जो सुनने में आया है मेरे कि उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क लग रहा है यूसीसी में कि वो अधिकार यहाँ पे नहीं होगा, इस देवभूमि की धरती पर इसकी अनुमति नहीं दी जाएगी। तो मुझे लगता है अच्छा है।
वहाँ तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है और केंद्र सरकार तो पहले भी कहती है समलैंगिकता के लिए, इसमें क्या कोई प्रावधान ये आड़े तो नहीं आएगा? मामला ये भी कह रहे हैं कि कोर्ट वोर्ट में तो नहीं चले जाएगा, कुछ ऐसा ना हो कि लोकपाल की तरह अटक जाए आपका यूसीसी।
मैं नहीं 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 अटकेगा। मैं ये कह रहा हूँ कि हम औरों से अलग हैं, हमारे कल्चर इसमें हिंदू मुसलमान दोनों सहमत होंगे। मैं आपके चैनल पर बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि बेटियां बेटियों से शादी करें और मेल मेल से शादी करें, बेटे बेटे से शादी करें, ये हजम होने वाली लाइन नहीं है। ये मेरा कल्चर नहीं है।
ये मेरा कल्चर नहीं है, ये और जगह रखो। देवभूमि ने अपने हिस्से की बात ईमानदारी से कह दी, बाकी जिसे जो करना हो वो करे।
बहुत शुक्रिया।
बहुत धन्यवाद।
तो ये थे वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष शादाब शम्स, क्योंकि आज यूसीसी को लेकर दिन है, उन्होंने एक बड़ी बात कही कि आज देश की आधी आबादी को जश्न मनाने का दिन है, क्योंकि महिलाओं को, बालिकाओं को अधिकार दिया गया है संपत्ति का, और कानूनी रूप से उन्हें ये अधिकार मिलेगा। आज तक कहीं सुनी बातों से काम चल रहा था, लेकिन आज कानून बनकर आया है। तो बड़ी बात यह है कि कांग्रेस का अपना विरोध है, लेकिन इस यूसीसी बिल के सदन में आने के बाद बीजेपी उत्साहित है। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, JAI BHARAT TV.